नमस्कार आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कोरोना अपडेट, देश में नए मामलों में लगातार बढ़ोतरी, 24 घंटों में दर्ज किए गए छियालीस हजार नौ सौ इक्यावन नए मामले। हमारी दूसरी खबर दिल्ली से, जहाँ पर छात्र, युवा और मजदूरों ने बेरोजगारी के खिलाफ किया संयुक्त प्रदर्शन, रोजगार के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाने की मांग उठाई। शहीद यादगार किसान मजदूर पदयात्रा, इलाकों से किसानों मजदूरों को मिल रहा समर्थन। भीमा कोरेगांव कोर्ट ने stan swamy की जमानत याचिका खारिज की। प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक, लेखक, नाटककार sagar sarhadi नहीं रहे। आज से ठीक एक साल पहले कोरोना मामलों की नियंत्रित करने की सोच से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू लगाया था और दो दिन बाद देश भर में लॉकडाउन लागू कर दिया गया था। ठीक एक साल बाद आज कोरोना वायरस के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 22 मार्च को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में चार महीने बाद कोरोना के करीब सैंतालीस हजार यानी छियालीस हजार नौ सौ इक्यावन नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से अड़सठ दिनों के बाद एक दिन में 200 से ज़्यादा यानी 212 मरीजों की मौत हुई है। वहीं महाराष्ट्र में भी कोरोना के अब तक के रिकॉर्ड 30,535 नए मामले दर्ज किए गए हैं और निन्यानवे मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 21,180 मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में पच्चीस हज़ार पाँच सौ उनसठ मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ सोलह लाख छियालीस हजार इक्यासी हो गई है, जिनमें से संक्रमण के कारण अब तक एक लाख उनसठ हजार नौ सौ सड़सठ मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित पंचानवे दशमलव सात पाँच फीसदी यानी एक करोड़ ग्यारह लाख इक्यावन हजार चार सौ अड़सठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर दो दशमलव आठ सात फीसदी यानी तीन लाख चौंतीस हजार छह सौ छियालीस हो गई है। केंद्र और दिल्ली सरकार की गलत नीतियों से बढ़ती बेरोजगारी के खिलाफ अपना विरोध दर्ज कराने के लिए मजदूर, छात्र और युवा सोमवार को एक साथ आए। दिल्ली के जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों के अनुसार देश में बेरोजगारी की इस भयानक स्थिति के लिए सरकार और उसकी गलत नीतियां जिम्मेदार हैं। Centre of Indian Trade Unions, Student Federation of India और Democratic Youth Federation of India ने संयुक्त रूप से इस प्रदर्शन का आयोजन किया था। इस विरोध प्रदर्शन के लिए तीनों संगठनों ने पिछले एक महीने से दिल्ली के युवा, छात्रों और मजदूरों के बीच व्यापक अभियान चलाया था। विरोध करने वाले समूह अपने साथ 12 सूत्री मांग पत्र भी लाए थे, जिसमें भगत सिंह शहरी रोजगार गारंटी अधिनियम का कार्यान्वयन शामिल था, जो कि सभी रोजगार योग्य लोगों के लिए न्यूनतम मजदूरी दरों पर 200 कार्य दिवस सुनिश्चित करता है।
केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री संतोष गंगवार को इन मांगों को उजागर करते हुए एक ज्ञापन भी सौंपा गया। प्रदर्शनकारी समूहों ने सोमवार को अपने प्रेस बयान में कहा कि आने वाले दिनों में भी रोजगार पर अभियान जारी रहेगा।
अभी हम खड़े हैं जंतर मंतर पर, जहां पर C to S F I और डी वाई एफ I के बैनर तले विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसकी मुख्य डिमांड रोजगार को मौलिक अधिकार में तब्दील करने की है। आइए यहाँ मौजूद लोगों से बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आज के विरोध प्रदर्शन के क्या मायने हैं।
मजदूरों को तो बुरा हाल है, काम धंधा तो है नहीं, कैसे बच्चे पाला जाएगा। ऐसे भी लॉकडाउन में एक साल से तो पिछले साल से तो लोग को मर रही है, अभी तो रोटी मिलना मुश्किल है।
यहाँ मांग है कि थोड़ा रोज़गार मिल जाए, है ना सर, थोड़ा रहने का जगह मिल जाए, बस दिल बाल बच्चा थोड़ा खुशी से कमाए खाएं दो रोटी, बस कुछ नौकरी वोकरी मिल जाए बस, और क्या चाहिए सर।
जब चुनाव आते हैं तो रोजगार के वादे किए जाते हैं, दो करोड़ रोजगार। बिहार में आप देखोगे कि उन्होंने कहा उन्नीस लाख रोजगार, बंगाल में कुछ और बोलेंगे, लेकिन चुनाव खत्म होते हुए ये युवाओं को भूल जाते हैं।
हम लोगों का अनुमान है कि करीब 30% के आसपास अभी दिल्ली के अंदर unemployment रेशियो है, रेट है। इसके अतिरिक्त सेमी एम्प्लॉयमेंट, मार्जिनल एम्प्लॉयमेंट और इस तरह के एम्प्लॉयमेंट की भी स्थिति है। मतलब महीने में 15 दिन का काम या 20 दिन का काम या दिन में 4 घंटे का काम, इस तरह के काम करने वाले लोग भी बड़ी संख्या में दिल्ली के अंदर मौजूद हैं। जाहिर सी बात है, इससे दिल्ली के अंदर एक भयावह स्थिति रोजगार की बनती जा रही है। सरकार उस रोजगार से निपटने की बजाय, स्थिति से निपटने की बजाय लगातार दूसरे तरह की चीज़ों में इंगेज्ड है। जो पॉपुलर पॉलिटिक्स है उसके अंदर ज़्यादा उसका ध्यान है और इस फंडामेंटल प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की कोशिश दिल्ली की सरकार की तरफ से भी नहीं हो रहा है। जाहिर सी बात है, केंद्र की सरकार तो दोषी है ही है।
ये रोजगार की डिमांड बहुत बड़ा सवाल है और मोदी जी को अगर इस पे नहीं बोलेंगे और इस पे काम नहीं करेंगे तो आने वाले दिनों में सत्ता से बाहर करने का नौजवान दम रखता है।
ट्रेड यूनियनों और किसान संगठनों के आह्वान पर शुरू की गई शहीद यादगार किसान मजदूर पदयात्रा जगह-जगह से गुजर रही है और किसान मजदूरों की मांगों को जनता का समर्थन भी मिल रहा है। यह पदयात्रा कल यानी 23 मार्च को किसान आंदोलन में शामिल होगी। आइए देखते हैं न्यूज़ क्लिक की यह ग्राउंड रिपोर्ट।
तीन काले कानून है, जब तक ये सरकार रद्द नहीं करती तो हमारे पांव में छाले पड़े, हम हमारी जानें चली जाएं, क्योंकि इस संघर्ष में अगर हम शहीद हो जाएंगे तो इससे बड़ी हमारे लिए क्या बात हो सकती है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। और मेरे पीछे जो आप किसान यात्रा देख रहे हैं, ये पंजाब के खटखट कला से चल के दिल्ली की तरफ जा रहे हैं ताकि अपनी चुनी हुई सरकार को अपनी बात बता सके, उन्हें समझा सके। सुनिए इन किसानों को।
ਅਸੀਂ ਯਾਤਰਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਯਾਤਰਾ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਛਾਲੇ ਪੜ ਗਏ, ਪਰ ਮੋਦੀ ਮੋਏ ਨੂੰ ਦਿਸੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਵੀ ਮਰ ਜਾਣਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦੇ।
ਛਾਲੇ ਪੜੇ ਹੋਏ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਰ ਰਹੇ ਆ, ਸਿਆਣੇ ਗੋਡੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਤੁਰ ਰਹੇ ਹੈ।
किसी के पैरों में साले पड़ गए, कोई बुजुर्ग है, उनकी सेहत इजाजत नहीं देती, वो फिर भी दिल्ली जा रहे हैं। वो किसानों, बहनों और भाइयों का बोलना है कि हम तीन कानून जो किसानों के खिलाफ सरकार ने बनाए हैं, वो किसानों की डेथ वारंट बोलते हैं, वो किसानों की मौत है। उस मौत के वारंटों को वापस कराने के लिए हम जाते हैं।
अगर सरकार हमारी बात नहीं सुनना चाहती तो हमारा आंदोलन चलेगा। अब तो सारे देश में फैल गया ये आंदोलन और ये आंदोलन जो है जन आंदोलन हो गया।
ये तो कड़ी धूप में चलाना कोई बड़ी बात नहीं, हमारे लिए हमारे शहीदों ने फांसी का रस्सा चूमा। तो जब तक ये लड़ाई, जब तक ये बिल वापस नहीं होंगे, एमएसपी लागू नहीं होगी, तो ये जंग ऐसे ही जारी रहेगी।
ये कानूनी ऐसे बना दिए सरकार ने। हम सारे किसान की बेटी हैं, किसान सारे किसान ही उतरे हैं, किसान मजदूर सारे उतरे हैं रोड पे। नब्बे नब्बे साल तक के बुजुर्ग भी रोड पे बैठे हैं, फिर भी किसान को जरा सा भी असर नहीं पड़ रहा है। ये गूंगी बहरी होके बैठी है बिल्कुल सरकार।
पद यात्रा है, इससे हम जो, जो हमारे देश का युवा है, जो मेहनत कश अवाम है, उसको ये मैसेज देना चाहते हैं, क्योंकि जो शहीदों के सपने थे, जैसा वो हिंदुस्तान बनाना चाहते थे, जहाँ सब बराबर हो, किसी की लूट ना हो, वो उनका सपना था। इसीलिए उन्होंने उन्होंने फांसी का रस्सा चूमा था। और 23 मार्च के दिन उस समय की जो अंग्रेज सरकार थी, उन्होंने राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह को फांसी दी थी। तो हमारा ये सोचना भी अभी भी उनके सपनों का देश नहीं बना, क्योंकि आज भी मेहनत कश अवाम की लूट जारी है और जो ये जो कारपोरेट घराने हैं, वे अभी भी आम जनता का, मजदूर जमात का खून चूस रहे हैं।
स्पेशल नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि एनआईए कोर्ट ने भी भीमा कोरेगांव मामले में tribal rights activist stan swamy की जमानत याचिका खारिज कर दी है। स्वामी ने स्वास्थ्य कारणों से जमानत की याचिका डाली थी, जिसे 22 मार्च को कोर्ट ने खारिज कर दिया। स्वामी को 8 अक्टूबर 2020 में गिरफ्तार किया गया था। वो मुंबई की तलोजा जेल में भी बंद हैं। तिरासी साल के स्वामी को अक्टूबर 2020 में रांची स्थित उनके घर से गिरफ्तार किया गया था। स्वामी का नाम उन आठ लोग में शामिल है जिन पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हत्या की कथित साजिश रचने और भीमा कोरेगांव में हुई हिंसा को कथित तौर पर भड़काने के आरोप हैं। इस मामले में दूसरे आरोपी कवि और विचारक इक्यासी साल के Varavara Rao को 29 महीने बाद फरवरी 2021 में मेडिकल आधार पर 6 महीने के लिए जमानत मिली थी। प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक, लेखक, नाटककार sagar sarhadi नहीं रहे।
आयु संबंधी स्वास्थ्य समस्याओं के चलते रविवार रात उनका निधन हो गया। वे 88 वर्ष के थे। उन्होंने बाजार जैसी क्लासिकल फिल्म दी। इसके अलावा उन्होंने नूरी, कभी-कभी सिलसिला और चांदनी जैसी सुपरहिट फिल्में भी दी। sagar sarhadi के भतीजे तथा फिल्मकार रमेश तलवार ने पीटीआई भाषा को बताया कि उन्होंने यहां सियोन के निकट अपने आवास पर अंतिम सांस ली। sagar sarhadi प्रगतिशील आंदोलन से हमेशा जुड़े रहते थे। शुरुआत में उन्होंने भारतीय जन नाट्य संघ के लिए भी खूब लिखा। भगत सिंह और अशफाक उल्लाह खान पर लिखे उनके नाटक खूब मशहूर हैं। उनके निधन उनके निधन से फिल्म के साथ बौद्धिक और कला संस्कृति जगत में भी शोक छा गया है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।